अनन्त अम्बानी के बिर्थडे सेलिब्रेशन के लिए बॉलिवुट से उनके करीबी दोस्त जामनगर पहुँच चुके है सल्मान भी फिलहाल जामनगर में ही है A video from the celebration surfaced, showing सल्मान सिंगिंग अलोंग साइड भी प्राक Birthday boy अनन्त अम्बानी was also seen enjoying the performance क्या अनन्या पांडे और आदित्य रॉय कपूर का हो गया है ब्रेक अप वेल अनन्या पांडे के एक social media post के बाद हो रही है speculation दरसन अनन्या ने अपनी इंस्टा स्टोरी में एक क्वोट लिखा है जिसे फैन्स उनके ब्रेक अप से जोड कर देख रहे है अनन्या ने लिखा है If it is truly meant for you, it will come it will leave only for the back to your sake of teaching you the lessons you could only learn for you, on your own, if it is truly meant if you've pushed it in denial, even if you are in denial, so beautiful could never be it will return even away, even if you're assume something truly yours because if it's truly meant for you, it is never not a piece of you, it is never not intricately tied into the depths of your soul. She captioned this note as, Monday manifesting, alongside a thank you, an evil eye and a blue butterfly emoji Actress Jaya Bachchan Ke Birthday Ko Puri Bachchan Family Dhoom Dham Se Celebrate Kar Rahi Hai Big B Ne Apni Better Half Ke Liye Special Blog Me Likha The better half celebrates her birthday today, and all the greetings for her are recognized and shown gratitude, as always, a quiet family, bring in, for the 9th on the midnight hour, and the love of immediate family presence, वही अभिशेक बच्चन ने भी अपनी मॉम को विश करते हुए लिखा Happy Birthday Ma, Love You with a Red Heart Emoji लेकिन इन Wishes के बीच में, सोशल मीडिया पर ये बाते हो रही है, कि आखिर एश्वर्या राय बच्चन ने अब तक Jaya जी को विश क्यू नहीं किया फिल्म मैदान में अजे देवगन के अपोजिट अक्ट्रिस प्रियमनी नजर आएंगी और उन्होंने अब अपनी फिल्म के क्लाश विद बड़े मिया छोटे मिया पर बात करते हुए कहा है उनके और प्रित्वी राज के बीच फिल्म की टककर को लेकर कोई बात नहीं हुई है उन्होंने कहा कि वे प्रित्वी राज को खलनायक की भूमिका में देखने के लिए काफी उतावली है आगे कहा कि वे जानती हैं कि पृत्वी राज ने फिल्म में दमदार काम किया है। आगे प्रियमनी ने अपनी फिल्म के कंपारिजन विध ऐसा के स्चग्दे इंडिया पर कहा है। Honestly, I can tell you two differences right off the bat. First, that was hockey. This is football. Second, in चग्दे इंडिया, you had 11 women running around and here. You have like 11 men running. In fact, 22 if you also consider the other side. But again, this is not a story just about football. Reports के मताबिक अक्टर साहिल खान के खिलाफ, Mumbai पुलीस ने महादेव बेटिंग आप केस में लुकाउट नोटिस जारी किया हुआ है। और इस मामले में अरेस्ट से बचने के लिए साहिल खान ने एक अंटिसिपेटरी बेल की प्ली को डाला है। दरसल साहिल खान दुबाई से इंडिया अपने फादर की देखभाल करने के लिए आना चाते हैं जो कैंसर से लड़ाई लड़ रहे है। आपको बता दे महादेव आप बेटिंग केस में एंफोस्मेंट डायरेक्टरेट ने दिसेंबर 2023 में साहिल खान को समन भेजा था। इस केस में और भी कई आक्टर्स लाइक रंबीर कपूर, हुमा कुरेशी, हीना खान, भारती सिंग और श्रद्धा कपूर से पूछ ताच हो चुकी है।